सो हेलो दोस्तों this is Harsh Verma और आप देख रहे हैं अपना favourite channel alpha beta and gamma Verma. तो दोस्तों, आज मैं एक मोस्ट डिमांडिंग वीडियो लेके आया हूँ। जी हाँ जिसकी आपने भर भर के डिमांड की थी, जो है Letter to Editor की फिक्स लाइंस। मतलब Letter to Editor कुछ भी आपको अपने आप बनाना ना पड़े, आपको एक format लिखा लिखा है मिल जाए जिसमें आप बस अपने थोड़े से आइडियाज लगा के अपने पूरे नंबर पा सकते हैं। आज मैं आपके लिए ऐसा format, ऐसी फिक्स लाइंस लेकर आया हूं। तो ज्यादा तो वीडियो को लंबा ना करते हुए जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारी फिक्स लाइंस, जो कि है Letter to Editor की। तो दोस्तों, Letter to Editor की फिक्स लाइंस बताने से पहले मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहूंगा जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपको Letter to Editor सीखने से पहले। सबसे पहली बात, Letter to Editor लिखा किसे जाता है? Letter to Editor ना किसी कंपनी को लिखा जाता है, ना किसी अथॉरिटी को लिखा जाता है, ना किसी अपने फ्रेंड को लिखा जाता है। ये लिखा जाता है किसी भी एक न्यूज़पेपर के Editor को या Editor इन चीफ को। नेक्स्ट, Letter to Editor में लिखना क्या होता है? क्या इसमें हमें अपनी हमारी प्रॉब्लम, उसका कंक्लूजन और उससे हमें क्या क्या दिक्कत हो रही है वो लिखना होता है? नहीं भाई, आर्टिकल नहीं लिखना है। Letter to Editor में हमें सिर्फ हमारी प्रॉब्लम लिखनी होती है, उससे हमें कोई कंक्लूजन या फिर हमें रिजल्ट को सजेशंस हमें बिल्कुल भी नहीं देने होते। हमें बस हमारी प्रॉब्लम को अच्छे से अपने Letter के फॉर्म में एक्सप्लेन करना होता है। तो ये बातें हो गई मेन बातें। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी fix line. सो गो। सो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते ही हैं, किसी भी Letter को लिखने से पहले हमारा एक नंबर का एक छोटा सा format होता है, वो मैं भी आपको बता देता हूं। सबसे पहले हमारा Letter कितने मार्क्स का होता है? हमारा Letter होता है हमारे एट मार्क्स का। सो उसमें एक नंबर की भी कुछ चीजें होती हैं, दो नंबर की भी कुछ चीजें, चार नंबर की भी होती है। मैं आपको धीरे धीरे सब चीजें बताता हूँ। देखो, सबसे पहले किसी भी Letter में स्टार्ट करने के लिए वही हमारी घिसी पिटी लाइन, सबसे पहले हमारी लेफ्ट हैंड साइड से पेज के सबसे ऊपर स्टार्ट करेंगे सेल्फ एड्रेस। ये आप समझ लीजिए आपके पेज की स्टार्टिंग यहां से है, सेल्फ एड्रेस। सेल्फ एड्रेस मतलब ये नहीं अगर पेपर में तुम्हें दिया गया है कि एच ब्लॉक थर्टी फाइव नंबर सैनी मोहल्ला, जो भी आपको अगर कुछ क्वेश्चन पेपर में दिया हुआ है, उसके अलावा अगर आप अपना घर का एड्रेस लिखाते हो तो वो हो जाएगा एकदम गलत। सो, अपना सेल्फ एड्रेस मतलब वो हो जाएगा आपका सेल्फ एड्रेस जो आपके क्वेश्चन पेपर में दिया हुआ। सोच लेना थोड़ी देर के लिए आप वहां पर रहने गए हुए, वहां पर आप, आप रहते हो। नेक्स्ट हो गया हमारा सेल्फ एड्रेस के बाद हमें छोड़नी होगी एक लाइन, ये हमने लाइन छोड़ दी। नेक्स्ट है हमारी डेट। डेट मैंने आपको ये अपनी letter to place an order वाली वीडियो में भी बताया था। उसका अगर आपको letter to place an order सीखना है उसके लिए भी आपको ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा। अब मैंने उसमें आपको डेट लिखने का एक तरीका बताया था। कभी भी हम Letter में ऐसे डेट लिख के फिर हमारी डेट नहीं लिखेंगे, जैसे आज है थर्टी फर्स्ट अगस्त, 2020। सो हमें सिर्फ हमारा जो पूरी हमें डेट लिखनी है, हमें सिर्फ हमारा ये वाला पोर्शन लिखना है। कभी भी हम ये डेट जो वर्ड डेट है ना उसको कभी भी यूज नहीं करेंगे। हमें सिर्फ हमारा ये डेट, हमें सिर्फ ये लिखनी है, ये बिल्कुल भी नहीं लिखना है। नेक्स्ट हो गई हमारी, फिर से एक और लाइन छोड़ देंगे हम, हमने एक और लाइन हमारी छोड़ दी। उसके बाद अब आपको लिखना है रिसीवर एड्रेस। अब Letter to Editor है, Letter to Editor में रिसीवर कौन होगा हमारा, ऑब्वियस सी बात है भाई Editor ही होगा। अब Editor का एड्रेस लिखने का भी एक तरीका होता है, इसको ध्यान से देखना, बिकॉज जो अभी मैं इतनी चीजें आपको बताने वाला हूं ना, वो उसके लिए आपको पूरा एक नंबर मिल जाएगा। मतलब अगर पेपर करते करते लास्ट की पांच मिनट बची हैं, सो अगर इतना भी तुमने लिख दिया एक नंबर तुम्हें मिल जाएगा, जो ये रटा रटा है format है। सो देखो Letter to एडिट मतलब Editor का एड्रेस लिखने के लिए सबसे पहली बात आपको करनी है द Editor. अब आप बोलोगे भाई इसमें क्या तुमने तीर मारे, तीर मैंने यहां मारे। देखो सबसे पहला वर्ड कैपिटल लिखना है तुम्हें, द मतलब द का टी और Editor का ई। कुछ बच्चे क्या करते हैं कर्सिव लिखने के चक्कर में Editor को ऐसा लिख देते हैं, जो कि हो जाता है गलत। सो तुम्हें ई हमेशा सेपरेट अलग लिख के फिर Editor लिखना है, ये तुम्हारा सही माना जाएगा। ऐसे लिखना है तुम्हें Editor. यहां हो गया हमारा Editor. अब तुम्हें Editor का लिखना है कि वो कौन से न्यूज़पेपर का एड्रेस है, Times of India, Hindustan Times, Nav Bharat Times, जो भी तुम्हारा न्यूज़पेपर है वो तुम यहाँ पर लिख दोगे, न्यूज़पेपर नेम। यहाँ तुम्हें अपना न्यूज़पेपर का नेम लिख देना है। उसके बाद अब उस न्यूज़पेपर का हेड ऑफिस कहाँ पर है, Letter जो तुम लिख रहे हो वो जाएगा कहाँ, रानी बाग, कोई और करोल बाग, कोई भी जहां तुम्हें लिखना हो। ज्यादातर यहाँ पे आपको लिखना, मैं चलो रानी बाग लिख देता हूँ, रानी बाग, ठीक है। यहां तक हो गया तुम्हारा हमारा Editor का एड्रेस। उसके बाद क्या करोगे, वापिस एक लाइन छोड़ेंगे हम। अब हमें क्या लिखना है, अब हमें लिखनी है हमारी मेन चीज जो कि हमारा सब्जेक्ट। सो सब्जेक्ट लिखेंगे हम। अब सब्जेक्ट लिखने का भी एक तरीका है, वो अच्छे से समझ लेना, आधा एक नंबर यहां तुम वरना अपना कटवा दोगे। सो यहाँ मैं लिख देता हूँ, देखो सब्जेक्ट लिखने का जो तरीका है वो है कुछ ऐसा। देखो सपोज हम लिख देते हैं irregular supply of water. So सो मैंने अब इसमें क्या तरीका देखा, वही हमारी Editor वाली चीज मैंने यहाँ यूज करी है। हर जो पूरा एक वर्ड है उसका first letter capital, first letter capital. और अगर तुम्हें ज्यादा ही अच्छे नंबर है, टीचर को एकदम इंप्रेस करना, भाई तो मेरा नंबर काट के दिखा, टीचर को अगर ये वाला चैलेंज करना है तो बस तुम सारे जो तुमने सब्जेक्ट लिखा है उसको इजीली डबल अंडरलाइन कर देना, बस टीचर एकदम खुशम खुश हो जाएगा। सेपरेटली, सॉरी सेपरेटली इरेगुलर अलग, सप्लाई अलग, ऑफ अलग एंड वाटर अलग, सेपरेटली इनको अंडरलाइन कर देना, ठीक है। अब अगली बात, इसके बाद क्या आता है, सोल्यूशन। सोल्यूशन, सॉल्यूशन नहीं, सैल्यूशन, सैल्यूट करना, मतलब हम अपने Editor को कुछ रिस्पेक्ट तो देंगे ना भाई, रिस्पेक्टेड सर, रिस्पेक्टेड मैम, हम कुछ तो बोलेंगे ना उसको, dear sir. सो हम यहाँ पर लिख देंगे हमारी सैल्यूशन, रिस्पेक्टेड सर फिर मैम, जो भी आपको क्वेश्चन पेपर में दिया हो। सो, इतना अगर आपने कर दिया, ये मैंने आपको समझाया इसलिए थोड़ा टाइम लगा है, लिखने में पाँच दस सेकंड का काम भी नहीं है ये। सो, इतना से लिख के आपने अपना एक नंबर आठ में से समझ लो पूरा कर लिया, आपका Letter में एक नंबर तो कहीं नहीं गया, इतना भी कर दिया। अभी तक तो हमारी फिक्स लाइंस भी स्टार्ट नहीं हुई, कुछ लर्न भी नहीं किया है, अभी तक आपको एक नंबर मिल गया। अब हम देख लेते हैं इसकी फिक्स लाइन। तो चलिए दोस्तों अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी फिक्स लाइंस। जो मैं आपको लाइंस बताने वाला हूं उनको तुम कहीं पर लिख लो, रट लो, किसी अपनी वीडियो पे, मैंने यूट्यूब की वीडियो पे पहली बार वर्ड क्या है कि रट लो। सो इन लाइंस को तुम रट लो, तुम्हें आठ नंबर अगर चाहिए तो इन लाइंस को रट लो। सो पह-, हम लिखते हैं सबसे पहले हमारी जो फिक्स लाइन स्टार्ट होती है वो होती है हमारी यहां से, through the column of your, your sorry esteemed newspaper, through the column of your esteemed newspaper, I would like to like to draw the kind attention of, of concerned authorities towards problem of dash in a area.
तो दोस्तों ये हो गई हमारी पहली फिक्स लाइन, मतलब पहला फिक्स पैराग्राफ जो आपको रट लेना है, ऐसा कैसा पेपर में लिख के आना है। बस इस छोटे से एक डैश पे अपने प्रॉब्लम का नाम लिख देना है। अब मैं इसको मतलब बता देता हूँ आपको, इसका मतलब क्या बनेगा। Through the column of your esteemed newspaper, आपके एस्टीम्ड न्यूज़पेपर मतलब बहुत ही ज्यादा पॉपुलर, ज्यादा बिकने वाला प्रसिद्ध न्यूज़पेपर हम जिसको कह सकते हैं। थ्रू द कॉलम, अब आपने कॉलम आपने न्यूज़पेपर में काफी सुना होगा कि उसमें कुछ आर्टिकल्स के कॉलम्स लिखे होते हैं, कुछ मतलब लिखन, लिखने वाला जो पैरा उसको एक सेपरेट कॉलम दिया जाता है। वहां पे क्या है, through the column of yours, आपके एस्टीम्ड न्यूज़पेपर, आपके ज्यादा बिकने वाले, आपके ज्यादा प्रसिद्ध न्यूज़पेपर के द्वारा I would like to draw, I would like to draw the kind attention of, आपके ज्यादा बिकने वाले इतने प्रसिद्ध न्यूज़पेपर के द्वारा मैं चाहूंगा जो कंसर्न्ड अथॉरिटीज हैं, attention of concerned authorities towards the problem of dash in our area. मैं चाहूंगा आपके प्रसिद्ध न्यूज़पेपर के द्वारा जो कंसर्न्ड अथॉरिटीज है, अभी कंसर्न्ड अथॉरिटीज अगर आपसे आ गया पानी के लिए, पानी की प्रॉब्लम में, तो आप क्या वहां पे भाई दिल्ली जल बोर्ड लिखोगे? अगर आपसे आ गया भाई सफाई के लिए तो आप एमसीडी लिखोगे? नहीं, सिर्फ आपने कंसर्न्ड अथॉरिटीज लिख देना है, मतलब इस प्रॉब्लम से रिलेटेड जो भी डिपार्टमेंट है, जो भी अथॉरिटी है, उसको सीधा लिख दो कंसर्न्ड अथॉरिटीज। सो मैं आपके इतने प्रसिद्ध न्यूज़पेपर से मैं कंसर्न्ड अथॉरिटीज की अटेंशन लेना चाहूंगा, उनका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा टुवर्ड्स द प्रॉब्लम ऑफ हमारे in our area, towards the problem of our area की मतलब है हमारे एरिया में जो प्रॉब्लम हो रही है ना उसकी तरफ। सो, यहाँ पर हमारे सपोज कोई आ सकता है कि, अ, डर्टी वाटर, कि हमारे एरिया में डर्टी वाटर आया तो उसके लिए कंसर्न अथॉरिटी जो भी है उसको मैं ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। इलेक्ट्रिसिटी से अगर कोई आ जाता है तो वहां पे आ जाता है। अ, स्ट्रीट, स्ट्रीट डॉग्स के ऊपर अगर कुछ आ जाता है तो उससे रिलेटेड जो भी कंसर्न अथॉरिटीज है उसके रिलेटेड मैं ये letter लिखना चाहता हूँ। तो ये हो गई हमारी पहली फिक्स लाइन। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा सेकंड पैरा जो हमारी फिक्स लाइन है। सो, चलिए दोस्तों अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा आगे की फिक्स लाइंस। सो हमारे आगे के फिक्स लाइंस में हमें कुछ अपने बारे में बताना है, हमारी प्रॉब्लम के बारे में थोड़ा सा बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम अपने बारे में क्या बताएंगे, अपना एड्रेस। हमने एरिया तो दे दिया कि हमारे एरिया में ये दिक्कत है, बट भाई एरिया कौन सा है तुम्हारा, तुम रहते कहाँ हो, कौन सी editor को कैसे पता चलेगा किस एरिया में ये प्रॉब्लम हो रही है। सो अपना तुम्हें यहां बताना है। तो यहां तुम बताओगे सर, अगर तुम एक कम्युनिटी के बिहाफ पे लिख रहे हो तो वी लगा दो, अगर तुम इंडिविजुअली लिख रहे हो तो आई लगा दो। सो मैं कम्युनिटी के लिखता हूं we are resident एट जो भी आपका एड्रेस है यहाँ लिख दो, जो भी आपका एड्रेस, सर हम रहते हैं, ये हमारा पता, पता लिख दो, अपना कॉलोनी का नाम लिख दो, कुछ भी लिख दो, ठीक है। उसके बाद अब तुम्हें यहाँ पर अपनी प्रॉब्लम को थोड़ा सा एक्सप्लेन करना पड़ेगा। Sir we are resident at, मान लीजिए कुछ भी लिख देते हैं एक्स वाई जेड एरिया। उसके बाद अगर तुम्हें प्रॉब्लम दी हुई है डर्टी वाटर की ले लेते हैं हम सपोज, चलो सो डर्टी वाटर में यहाँ तुम्हें लिखना होगा sir you know that water is our need and it is mandatory to take clean and hygienic water, but in our area, in our area from the last 3 weeks या फिर from last 3 days the water is too dirty, it emits foul smell. आप यहाँ पे अपनी प्रॉब्लम को थोड़ा एक्सप्लेन कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन एक दो लाइन की करने के बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे एक दो लाइन की आपने एक्सप्लेनेशन कर दी। उसके बाद आपको वापस एक फिक्स लाइन लिखनी है। सबसे पहले इस लाइन के बाद ये लाइन मत लिख देना, थोड़ी सी एक्सप्लेन करने के बाद फिर ये लाइन लिखना। तुम बोलोगे sir the above said problem is become an unbearable, unbearable headache for us. मतलब क्या है तुम्हारा सर, जो अभी हमने यहाँ पे ऊपर प्रॉब्लम बताई है ना डर्टी वाटर की, वो हमारे लिए अब एक अनबियरेबल, जो एक ऐसा सरदर्द बन गई है ना हमारे लिए, जो हमसे अब सहा नहीं जा रहा है। It become an unbearable headache for us. ये अब हमारे लिए एक ऐसा सरद बन, सरदर्द बन चुकी है जो अब हमसे झेला नहीं जा रहा है। उसके बाद अब तुम्हें यहाँ पर जो फिक्स लाइन लिखनी है, इसी के बाद लिखनी है, वो तुम्हें लिखनी है। देखो, we had made written many complaint letter to concerned authorities, but no positive steps had been taken. ये लाइन लिख देना तुमने, तुम्हारे इतने अच्छे नंबर मिलेंगे ना, टीचर के आगे इतना अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा, पूछो मत। क्या बोला है सर, ये अबव से headache for we had made written many complaints letter to concerned authorities but no positive steps had been taken. मतलब आपने डायरेक्ट किसी एडिटर को letter कैसे लिख दिया भाई? पहले जो तुम्हारा डिपार्टमेंट है एक दो letter उसको लिखो, अगर वो कुछ सुनवाई नहीं करता है तो तुम उसको letter to editor करके उसकी बेइज्जती करो। सो, अगर तुमने डायरेक्ट यहाँ लिख दिया तो भाई वो कंसर्न अथॉरिटीज भी कह सकती है इन्होंने हमें बताया ही नहीं, कोई कंप्लेन letter ही नहीं आया, तो हम कैसे कुछ समाधान निकाल सकते हैं। सो, तुम ये लाइन लिखो कि हमने कंप्लेन letter लिखे हैं कंसर्न अथॉरिटीज को, बट उसके बाद भी no positive steps had been taken to solve our problem. ये मैं लिख देता हूं यहाँ पे, टू सॉल्व आवर प्रॉब्लम, मतलब हमने कुछ, अ, लेटर्स लिखे कंप्लेन letter कंसर्न अथॉरिटीज को, बट कोई पॉजिटिवली स्टेप नहीं लिए गए हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। सो ये हो गई हमारा थर्ड पैरा जहां हमें हमारी फिक्स लाइंस भी मिल गई। अब मैं आपको बाकी के दो पैराग्राफ के बारे में भी बता देता हूं। सो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक भी कर देना, शर्माना मत। तो चलिए दोस्तों, अब हम हमारे आगे के पैराग्राफ्स को भी स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहूंगा। अगर आपको story writing लिखने में दिक्कत है, अगर आपको story writing में भी अपने फुल मार्क्स चाहिए, सो इस वीडियो पे आप मैक्सिमम, मैं आपको ज्यादा टारगेट नहीं दे रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ 10 लाइक्स, सिर्फ आप 10 लाइक इस, इस वीडियो पे कहीं से भी ला दीजिए, 10 लाइक करिए, अपने फ्रेंड को भेजिए, उसको अच्छी लगे वो लाइक करिए, ऐसे ऐसे करके 10 लाइक्स मैक्स मिनिमम, सिर्फ, सिर्फ 10 लाइक्स कर दो। मैं आपको स्पीच राइटिंग की वो tricks, फिक्स format जितना पॉसिबल होगा ऐसी tricks दूंगा जिससे आप story writing में बहुत इजीली अपने फुल मार्क्स ले पाओगे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब हमारा देखते हैं थर्ड पैराग्राफ या फिर फर्स्ट हमारा कंसर्न अथॉरिटीज को, सेकंड हमारा एड्रेस ऑफ प्रॉब्लम को, थर्ड हम लिखते हैं हमारा body of matter, body of matter. So अब ये वो है जहां तुम्हें अपना दिमाग लगाना पड़ेगा। सब कुछ भाई तुम्हें मैं भी नहीं दे सकता, यहां तुम्हें अपना दिमाग लगाना ही पड़ेगा क्योंकि ये हर प्रॉब्लम के लिए अलग-अलग होगा। मैं तुम्हें एक के लिए बता दूं, दो के लिए, चलो 10 के लिए बता दूं, बट पेपर में तुम्हें कोई 11 आ गया फिर तुम आगे यहां मेरे कमेंट सेक्शन में गालियां बकोगे, वो तो अच्छा नहीं लगेगा ना। तो तुम्हें यहां अपना दिमाग खुद लगाना पड़ेगा, ये तुम्हें अपने आप ही लिखना पड़ेगा, ये तुम्हें अपनी क्लास के अकॉर्डिंग भी लिखना पड़ेगा। अगर तुम 9th या 10th क्लास में हो तो तुम्हें मैक्सिमम इसमें, अ, 7 से 8 लाइनें लिख दो बस, ज्यादा बड़ा नहीं करना होगा क्योंकि तुम्हारी वर्ड लिमिट इससे ज्यादा नहीं होगी। अगर तुम 11th 12th क्लास में हो या फिर कोई कंपनी वगैरह लिख रहे हो तो तुम्हें थोड़ी वर्ड लिमिट बढ़ानी पड़ेगी क्योंकि तुम्हारी letter की वर्ड लिमिट ही बढ़ जाएगी। यही वो पोर्शन है जहां तुम अपनी letter की वर्ड लिमिट कंप्लीट कर सकते हो, बिकॉज पहले तो एक एक दो दो लाइनों की फिक्स लाइंस है, यहां तुम्हें अपनी letter की लेंथ को कंप्लीट करना है। सो ये तुम्हें अपने हर letter के अकॉर्डिंग चेंज करके लिखनी पड़ेगी। अगर तुम कहोगे तो मैं जो बार बार हर साल पूछे जाते हैं ना बोर्ड्स में, वो तुम्हें मैं प्रोवाइड करवा सकता हूं बस। अगर चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है, yes I need it. So चलो अब हम देखते हैं हमारा लास्ट पैरा, कंक्लूजन। कोई सजेशन नहीं देने, ये करना चाहिए वो करना चाहिए, बस अपनी बात बता देनी। अब हम लिखेंगे लास्ट लाइन, ये है हमारा, ये हम अब हम यहां से हम डायरेक्ट बात करेंगे हमारे Editor के साथ। Editor के साथ क्या है देखो, In the view of above, जो अभी ऊपर बात हुई है, लास्ट पैरा है ना ये, तो इसके ऊपर ही सारी बात हुई है ना, इन द व्यू ऑफ अबव, ऊपर वाले को अगर हम दृष्टि में देखें, ऊपर वाले को अगर हम देखें, सो अब क्या करेंगे, in the view of above you are sorry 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 गलती हो गई, I am requesting you, you to publish my above said problem in your yours newspaper. अगर यहाँ चाहो तो न्यूज़पेपर का नाम भी लिख सकते हो। अपने, अब मैंने ना क्या लिखा, आई एम रिक्वेस्टिंग यू, मैं आपसे ये विनती करता हूँ, in the view of above, ऊपर सारी बात मैंने आपको बताई, अब मैं उसके बिहाफ पे आपसे विनती करता हूँ, कृपया करके आप अपने न्यूज़पेपर में मेरी ये प्रॉब्लम लिखें। अब लिखने से क्या होगा, उसको कोई व्यू तो दिखे ना क्या होगा लिखने से, उसके बारे में अब मैं आपको फिक्स लाइन दे देता हूँ। In the said problem in your newspaper. अब हम लिखेंगे I hope after it, after it concerned authorities will see the gravity of matter. मतलब क्या होगा, यहाँ हमारा letter कंप्लीट। लास्ट में आपको वो तो आता ही, वो तो आता ही होगा ना, थैंकिंग यू, योर सिंसियरली, अपना नाम। चलो लिख ही देता हूँ, कभी तुम मेरे को अरे भाई तुमने ये तो बताया नहीं, हम छोड़ा है, नंबर कटवा दिए, बताता हूँ। देखो सबसे पहले ऊपर जो हमने उतना बताया उसके बिहाफ में आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मेरा प्रॉब्लम को अपने न्यूज़पेपर में पब्लिश करें। उससे क्या होगा, आई होप, मैं ये आशा करता हूँ कि जो आप अगर ये पब्लिश करेंगे, मैं ये आशा करता हूँ उससे जो कंसर्न अथॉरिटीज हैं हमारी, जो भी प्रॉब्लम से रिलेटेड जो भी डिपार्टमेंट है, वो ग्रेविटी ऑफ द मैटर समझेगा कि इस जो प्रॉब्लम है उससे हमें क्या दिक्कत हो रही है, वो इसकी गहराई समझेगा कि हाँ इस प्रॉब्लम में कुछ गहराई तो है भाई, कुछ सजेशंस तो मुझे लेने ही पड़ेंगे। ठीक है, चलो अब मैं तुम्हें लास्ट का पोर्शन भी तुम्हें बता ही देता हूँ। देखो तो अब हमारा जो लास्ट लाइन है, जो एकदम लास्ट का मतलब एंडिंग है, वो है हमारी थैंकिंग यू। वही हमारा लेफ्ट साइड पेज ये है, तो thanking you yours truly जो भी आपका नाम है एक्स वाई जेड। लो, पूरे letter की fix lines तुम्हें दे दी, बस अपना थोड़ा सा दिमाग लगा देना और अपने आठ नंबर एकदम पूरे कर लेना। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो पे लाइक करना। मैंने वीडियो में क्या बताया, वीडियो पे सिर्फ मिनिमम दस लाइक्स, बस, ज्यादा लालच बुरी बला, सिर्फ दस लाइक्स लाओ तो मैं story writing में भी पूरे मार्क्स मैं दिलवा के रहूंगा। तो मैं उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो अपने फ्रेंड्स को सजेस्ट कर दीजिए, सजेस्ट कर दीजिए। अगर आपने फ्रेंड्स को भी कह रखा है सो अपना नोटिफिकेशन बेल ऑन रखिए ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। Thank you.